हमारे साथ जूरे रहने के लिए आप टो रिव्यू चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही बेल आइकट को दवाना मत भूलिए सो यहाँ पे हम अपने फोन पे है और आज किस वीडियो में हम देखेंगे कि हम अपने इंस्टाग्राम पे पासवर्ट कैसे डाल सकते है यानि हम अपने इंस्टाग्राम के उपर पासवर्ट कैसे लगा सकते है बहुत ही जदा सिंपल और असान तरीका मैं आपको बताऊंगा इसलिए यहाँ पे आपको इस वीडियो को ध्यान से दिखना है ठीक है तो सबसे पहले तो यहाँ पे आपको अपने Instagram पे क्लिक करना है क्लिक करने के बाद यहाँ पे हमारा Instagram डारेक्ट टलिक हो चुका है यानि यहाँ पे हमसे कोई भी पासड नहीं मांगा है तो चली यहां पर मैं आपको बता दूँ कि जैसे यहां पर आप अपने इंट्रागाम पर क्लिक करेंगे तो यहां पर आपसे password मांगेगा जिससे यहां पर आपका इंट्राग्राम काफी ज़्यादा secure हो जाएगा ठीक है इसके लिए सबसे पहले यहां पर आपको अपने इंट्रागाम से बाहर आना है बाहर आने के बाद यहां पर आपको अपने phone की setting के उपर क्लिक करना है देने यहां पर आपको search के उपर क्लिक करना है search पर क्लिक करने के बाद यहां पर आपको type करना app lock टाइप करने के बाद यहाँ पर आपको नीचे में एक option दिखाई देगा app log और उसके नीचे में यहाँ पर आपको privacy लिखा हुआ आजागा तो यहाँ पर आपको देख लेना है उसके बाद यहाँ पर आपको इस पर क्लिक करना है क्लिक करने के बाद यहां पर आपको अप लोग के उपर क्लिक करना है देने यहां पर आपको उपर में अप लोग को यहां पर इनेबल करना है तो चली स्वें क्लिक करते हैं देने यहां पर सेटिंग पर क्लिक करते हैं setting पे क्लिक करने के बाद यहां पे हमारा skin black हो गया होगा इसलिए यहां पे आपको अपना password डाल देना है यानि यहां पे आपको उसी password को डालना है जो यहां पे आप अपने Instagram में रखना चाहते हैं उसके बाद यहां पे आपको अपना नाम डाल देना है नाम डालने के बाद य उपर में सही के टिक पर क्लिक करना है और यहां पर हमारा पासवर्ड सेट हो चुका है उसके बाद यहां पर आपको नीचे आ जाना है और नीचे आने के बाद यहां पर आपको खोज लेना चेह करने के बाद यहां पर आपको उपर में धेन पर क्लिक करना है और उसके बाद यहां पर आपको ओसर उंա। finger print और face आप चाहे तो यहाँ पे दोनों option को यहाँ पे enable कर सकते हैं नहीं तो यहाँ पे आप इसे ऐसे भी छोड़ सकते हैं चली फिलाल के लिए मैं इसे छोड़ देता हूँ और इसे यहाँ से cut कर देते हैं cut करने के बाद यहाँ पे आपको अपने instagram पे click करना है खुल चुका है तो इसी तरह से आप भी अपने instagram पे password लगा सकते हैं और किसी परकार की जनकारी के लिए आप हमारे instagram पे follow कर लीजिए